Hey my Pisces friends, welcome. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम लोग चेक कर रहे हैं कि 2024 आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, आप लोगों की एनर्जीज कैसी रहेंगी, आपके लिए क्या you know achievements आ रही हैं, क्या ब्लॉकेजेस आ रही हैं एंड उन ब्लॉकेजेस को आप कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो 2024 पूरे साल में कभी भी आप ये रीडिंग चेक कर सकते हैं। ये टाइमलेस है, जनरल है, सन मून राइजिंग किसी भी तरह से अगर आपको लगता है कि आप meen rashi से कनेक्टेड फील करते हैं या आप pisces से कनेक्टेड हैं तो डेफिनेटली ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है। सो, हम चेक कर रहे हैं 2024 में मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, मेरे pisces फ्रेंड्स की एनर्जीज कैसी रहेंगी। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। So Pisces, let's start. Wow, the star, two of cups, Ace of Wands. Wow, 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 wow. It's amazing, Pisces. It's amazing. Bottom my lovers energies भी हैं. So Queen of Wands. सारे ही कार्ड्स यहाँ पर इतने प्रिटी और इतने ब्यूटीफुल हैं। ऐसा लग रहा है pisces कि आप लोग ऑलरेडी काफ़ी अच्छे मैनिफेस्टर हो, काफ़ी इंट्यूटिव हो, बट 2024 की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपकी इंट्यूशन और मैनिफेस्टेशन पावर काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती हुई दिखाई देती है। ऐसा लगता है कि आप फुल डिवोशन के साथ प्रेयर्स, मैनिफेस्टेशंस करोगे। ऐसा भी लग रहा है कि आप इतने हील और you know bright soul बनने वाले हो कि जो आपके कांटेक्ट में आएगा या आएगी वो भी काफ़ी बैलेंस्ड, हील और ब्राइट फील करेंगे। ऐसा लग रहा है फ्रेंड्स कि 2023 तक आप you know जो भी थिंग्स अचीव नहीं कर पाए या फिर कुछ थिंग्स ऐसी हैं आपके लाइफ में जो प्रॉपरली मैनेज नहीं हो पा रही हैं, तो वैसे ही जैसे ही 2024 स्टार्ट होने वाला है या स्टार्ट होगा तो आप सबसे पहले अपने लाइफ में बैलेंस क्रिएट करने की फुल कोशिश करोगे एंड वो बैलेंस डिवाइन की ब्लेसिंग से आप रिसीव भी करोगे, अचीव भी करोगे।
तो Pisces, जिन भी चीज़ों को लेकर लाइफ में उथल पुथल मची हुई है, लगता है कि सब कुछ ठीक तो है लेकिन एक ढंग से मैनेज नहीं हो पा रहा है, तो वो मैनेजमेंट, वो बैलेंस 2024 के जनवरी से ही आपके लाइफ में शुरू हो जाएगी। आप थिंग्स को काफ़ी अच्छे से बैलेंस कर पाओगे, थिंग्स को काफ़ी अच्छे से मैनेज कर पाओगे एंड you know एक स्टेबिलिटी और एक ठहराव लाइफ में आता हुआ दिखाई देता है। एक ऐसा जोन लाइफ में क्रिएट हो रहा है जब आप बाय हार्ट फील करोगे कि यार I am very well stable, yes मैं बहुत ही स्टेबल हूँ एंड बहुत सेटिस्फाइड हूँ। ऐसा 2024 आप लोगों के लिए रहने वाला है। यहाँ पे टू ऑफ कप्स की एनर्जीज है जो अगेन बताती है कि फ्रेंड्स आप लोग ना अपने रिश्तेदारों से, अपने क्लोज्ड वन से, अपने you know best friend से मिलोगे, उनके साथ कुछ सेलिब्रेट करोगे एंड पार्टनरशिप में भी अगर मैं बात करूँ कुछ करियर के हिसाब से, तो आप पार्टनरशिप में कुछ करियर की शुरुआत कर सकते हो और उसमें आपको काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स मिल सकते हैं। कुछ लोग you know ऐसा भी फील हो रहा है कि एक अपोजिट जेंडर, यस, एक अपोजिट जेंडर आपके लाइफ में एंटर करेगा या करेगी, जिसके साथ आपका लव और कंपैटिबिलिटी भी बहुत अच्छी बनेगी एंड ये थिंग्स वेडिंग तक भी जा सकती हैं। और साथ ही में आप दोनों मिलकर कुछ स्टार्ट करोगे जो आपको आगे चलकर you know काफ़ी मॉनेटरी, इमोशनली और हर तरीके से अबंडेंट बनाएगा। तो ये कनेक्शन आगे बहुत ही ग्रो करता हुआ आप लोगों का दिखाई देता है। एस ऑफ वैंड्स की एनर्जीज है। ऐसा लग रहा है कि you know आप नए नए अपने दिमाग में नई नई चीज़ें भी बुन रहे हो कि मुझे इस फील्ड में काम करना है, मुझे वो अचीव करना है, न्यू प्लान्स बना रहे हो, न्यू अचीवमेंट्स के new plans, new goals and ऐसा लग रहा है कि इनको पूरा करने के लिए आप फुल पैशनेट एनर्जी के साथ इस ईयर में एंटर करोगे एंड उन सारे गोल्स को बहुत ही बेहतरीन वे से अचीव भी कर पाओगे। क्यों? क्योंकि इस टाइम डिवाइन की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। ऐसा लग रहा है लक आपके टोटली फेवर में है। बस कहते हैं ना कि जब भाग्य फेवर में होता है तो मिट्टी भी सोना बन जाती है और आप तो ऑलरेडी इतने ब्राइट हो तो कैसे आप लोग मतलब you know successful नहीं हो होगे, ठीक है? आप 110% सक्सेसफुल होते हुए दिखाई देते हो। द लवर्स की एनर्जी है। लव एंड रिलेशनशिप के लिए ये पूरा ईयर बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप लोग किसी ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हो, soulmate कनेक्शन में हो, तो आप बहुत जल्दी रीयूनियन अट्रैक्ट कर लोगे मिड ऑफ द ईयर तक। एंड अगर आप अपने लव्ड वन से, लवर से शादी करना चाहते हो तो उसके चांसेस भी बहुत स्ट्रांग है कि 2024 में आप लोगों की वेडिंग उससे हो जाएगी। क्वीन ऑफ वैंड्स की एनर्जीज है। ऐसा लग रहा है Pisces कि आप अपनी फुल अथॉरिटी में आ रहे हो, अपनी पावर पे आ रहे हो। ऐसा नहीं है कि you know वैसे तो आप बहुत इंट्यूटिव हो, काइंड हार्टेड हो एंड काफ़ी you know सेक्रीफाइसेस भी करते हो, बट इस पूरे ईयर में ना आप सेक्रीफाइसेस के साथ साथ खुद की लाइफ पर भी काफ़ी फोकस रहोगे कि मैं कैसा दिख रहा हूँ, मैं कैसी दिख रही हूँ, मेरे हेल्थ के लिए ये अच्छा है, ये नहीं अच्छा है, मुझे ये पहनना चाहिए, ये अवॉइड करना चाहिए। तो आप इस ईयर में ना लग्जरी लाइफस्टाइल को काफ़ी स्पीड में अट्रैक्ट करते हुए दिखाई देते हो। अगर आपका you know एक सपना है कि आपकी लाइफस्टाइल ना लग्जरी हो, आप बहुत कुछ लग्जरियस अट्रैक्ट करना चाहते हो, तो ये पूरा ईयर आपके लिए इतना फेवरेबल रहेगा कि जितना आप सोच के चलोगे ना उससे डबल और ट्रिपल आप लोग अचीव करने वाले हो। एंड ये रियल में काफ़ी सरप्राइजिंग है। अब मैं चेक कर रही हूँ Pisces के लिए क्या ब्लॉकेजेस हैं जिसकी वजह से थिंग्स थोड़ी सी you know स्लो चल सकती हैं। वैसे तो कोई भी कार्ड नहीं है स्लो चलने वाला, बट स्टिल हम चेक करेंगे कि क्या कोई ब्लॉकेज है आपकी लाइफ में जिससे थिंग्स स्लो चल सकती हैं। तो इट्स येस, ऐसा लग रहा है कि आप में से बहुत सारे लोग ना इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लोगे इस ईयर में कि बाद में थका थका सा फील करोगे और ऐसा लगेगा कि यार पूरा दिन काम कर लिया और इतनी थकावट है लिटरली कि क्या करूं, कुछ समझ नहीं आ रहा। तो ऐसे में आप लोगों के लिए फर्स्ट गाइडेंस ये है कि अगेन you know goals को अचीव करना बहुत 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 अच्छा है, बट स्टिल बट स्टिल आपको अपनी टाइम पर रेस्ट करना है, रिलैक्स करना है, ठीक है। एंड सूर्य को, ठीक है, मैं आपको कहना चाहूँगी सूर्य को जल आप ज़रूर दें। जब भी आपको लगे कि, कि आप अर्ली मॉर्निंग उठ गए हैं, अच्छे से फ्रेश हैं एंड तरोताज़ा है, तो अपने दिन की शुरुआत सूर्य को अगर आप जल देकर करेंगे तो डेफिनेटली ये ईयर आपके लिए काफ़ी एनर्जेटिक रहेगा।
और आप साथ ही साथ काफ़ी हील हो जाएंगे, काफ़ी तरोताज़ा फील करेंगे। अब हम चेक कर रहे हैं एंजल्स की pisces के लिए क्या गाइडेंस है। pisces, अगर ये रीडिंग आपसे रेजोनेट की है, पसंद आ रही है तो please like share and comment ज़रूर करें। हैप्पी न्यू ईयर ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें, प्यारे प्यारे हार्ट सेंड करें। मैं यहाँ पे फील कर पा रही हूँ pisces, आप लोगों के लिए कुछ प्लस पॉइंट्स। आप में से कुछ लोगों को फ्लावर्स और नेचर के पास रहना बहुत पसंद है। आप में से कुछ लोगों को yellow colour, red colour, pink colour and brown colour काफ़ी पसंद है। कुछ लोगों को हो सकता है ग्रीन कलर भी पसंद हो। आप में से कुछ लोग माता रानी के बहुत बड़े भक्त हैं एंड वहीं कुछ लोग शिव शक्ति की पूजा काफ़ी ज़्यादा करते हैं। आप में से कुछ लोग क्रिश्चियंस भी हो सकते हैं, वैसी वाइब्रेशंस बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। कुछ हिल एरियाज़ के पास रहते हैं, उसके चांसेस भी स्ट्रॉन्ग हैं। आप में से बहुत सारे लोग पेट लवर हैं। Two eleven twenty nine twenty, one nineteen twenty eight ten, six fifteen twenty four, eight seventeen twenty six, three twelve twenty one and thirty. आप में से बहुत सारे लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नंबर्स या डेट्स हो सकती हैं। आप में से बहुत सारे लोग कर्मा बिलीवर हैं and you know by heart believe करते हैं गुड कर्मास में, एंड साथ ही में ऐसे हैं जो काइंड हार्टेड भी हैं कि कोई कितना भी बुरा कर दे, लेकिन अगर उसको आपकी ज़रूरत है देन आप पहुंच ही जाएंगे सब कुछ भूल कर। आपका दिल ऐसा है। इफ़ येस तो ये रीडिंग आप ही की है, नो डाउट। हम चेक कर रहे हैं pisces एंजल्स के आपके लिए क्या मैसेजेस आ रहे हैं, क्या गाइडेंस आ रही है। तो सेलिब्रेशन लो, एंजल्स भी कह रहे हैं कि ये पूरा साल सेलिब्रेशन का है, कपल का एंजॉयमेंट का है, हैप्पी टाइम स्पेंड करने का है एंड प्रीशियस टाइम। तो 110% ये टाइम बहुत प्रीशियस है। बहुत सारी, अ, सारी सेलिब्रेशंस, गुड न्यूज़ेस आपके साइड आ रही हैं और ऐसे में डिवाइन आपको कहना चाह रही है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा ट्री प्लांट करें, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा ट्री प्लांट करें। और अगर आप अपनी नॉलेज के बेस पर कुछ सिखाना चाहते हैं, अ, कोई क्रिएटिव कोर्स को ओपन करना चाहते हैं तो डेफिनेटली करें, क्योंकि उसकी दुनिया को, सोसाइटी को बहुत नीड है। Thank you so much for watching Pisces. Have a lovely day and take care.